हेलो फेंड्स वेलकमी वाल आज हम बात करेंगे इस वीडियो में कि कैसे हम screener.in का यूज करके अपनी कोई भी एक particular screen बना सकते हैं और particular stocks को filter कर सकते हैं on basis of work criteria तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं screener.in की तो इसमें सबसे पहले आपको home page पर जाना है और इसके लिए आपको login होना जरूरी है तब ही आप यह particular आपकी screen जो है stock filter की बहुत बना पाएंगे सबसे पहले आपको tick करना है screens पर तो यहां पर आपको बनानी होगी अपनी screen तो उसके से पहले जैसा कि example में दिया हम यहां पर ले सकते हैं कि market capitalization तो जो भी आप query लगाएंगे हैं यहां पर तो वह आप लगा सकते हैं जैसे कि हम यहां पर लेंगे मार्केट केपिटलाइशन तो यहां से यह हो गया market capitalization यहां यहां पर एक पहला फिल्टर आपका लगा आप इसके बेसे हम करके देखेंगे कि कितनी ऐसी लिष्टेड कंपनी हैं इंडिया में जिनका market capitalization एक हजार करोड से उपर है तो इसके लिए run this query पर हम किलिक कर देना है तो इसमें आप देखें जो यहां पर रिजल्ट्स आये हैं उसमें 933 कंपनी है जो इंडिया में रेइस्टेड है जिनका market capitalization एक हजार करोड से उपर है तो इसमें different जो results आये हैं 933 तो different pages में जो आपको result यहां पर दिख जाएंगे इस तरह से आप देख सकते हैं next page यहां से इस तरह से जो भी होंगी आप यह company वह filter होकर आ जाएंगे अब यहीं query है इसमें आप अलग-अलग query भी डाल सकते हैं तो अगर आपने पहला यहां पर query डाला है तो उसको space देके उसके बीच में आपको रिखना है end तो यहां पर हमने end लगाया उसके बाद हमें अपनी query यहां लिखनी है जैसे कि हम चाहते हैं कि जो debt equity ratio है उसके basis पर हम company sort करें तो यहां पर debt equity जिनका debt equity is equal to zero तो यहां पर debt equity is equal to zero तो यहां पर जो screener है वो इस तरह की company select करेगा जिनका market capitalization 1000 कोड़ों से उपर हो और जो इनका debt equity यानिक है इन पर करजा ना हो debt equity ratio जीरो हो तो चलिए अब हम इसको फिर से run this query करते हैं तो यहां पर इस तरह से इंडिया की जो companies है उसमें से 121 AC companies है जिनका market capitalization 1000 कोड़ों से उपर है और उन पर जो debt equity ratio है वो आपका zero है तो इस तरह की company यहां पर filter होकर आ चुकी है और यहां पर आप देखेंगे particular जिसे यहां पर जो भी company होंगी वो zero debt equity वाली होंगी वो यहां पर filter होकर आई है इस तरह साब further इसमें query इस तरह से add करते जा सकते हैं जैसे कि अगली query के लिए फिर आपको जैसा की पता है में बीच में लगाना है तो अगली query के पहले हमने लगाया और वहां पर फिर हमने next query लिखी यानिके ROCE ROCE यानिके return on capital employed तो हम माल लिए एक criteria लेकर चलते हैं जिसमें की return on capital employed company के लिए होना चाहिए वो 15% से जादा हो तो हम फिर से इस query को run करेंगे और देखेंगे इसमें कितनी company further filter out हो जाती है तो यहां पर देखा जाए तो जो हमारा queries के results आए हैं उसमें 74 companies इंडिया के ऐसी हैं जिनका market capitalization 1000 कोड़ से उपर है date equity 0 है और उनका return on capital employed यानिके ROCE है वो 15% से जादा है तो यहां पर different companies आपको मिल जाएंगी तो इस तरह से जो भी different company जो भी आप created डालेंगे उसके साफ से filter होके आ सकती है और आप चाहें तो इस particular screen को save भी कर सकते हैं इसको आपको नाम देना होगा जिससे की my screen चाहें तो इसमें आप description भी लिख सकते हैं कि particular अपने screen से select किया है तो इस तरह से आप चाहें तो इस query को public भी कर सकते हैं हमें public नहीं करना है तो इस query को हम यहाँ से save कर लेते हैं तो इस तरह से जब भी आप अपनी home page पर जाएंगे तो यह query को आप access वहां से कर सकते हैं जिस criteria के हसाब से भी आपने इसको लगाया था तो यह जो particular query है वह आपकी यहाँ पर आजाएगी जो जो आपने screens बनाई हुई है तो जैसा कि हमने यहाँ पर बनाई थी माइस की हमने जो भी character थे वो दिये थे यह हमारे particular तो इसके basis पर इस तरह से अलग अलग अपनी जो screen screens है और उसके basis पर इस टो को filter कर सकते हैं तो यह काफी आसान है और यह पर्टिकुलर जो facility है इस screener.in की वो बिल्कुल free है तो आप इसका use करिए और comment box में लिखे किस तरह सा आपने screen मनाई और क्या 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 आपने criteria के basis पर इस टो को filters किया friends thanks for watching this video अगर यह वीडिया आपको पसंदा है दोसको like करें, share करें और साथ हमारे channel को subscribe भी करें